नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज आपके साथ मैं चर्चा करने जा रही हूं एक नए किट के बारे में। जी हां, अब तक हम, आप, पूरा देश और पूरी दुनिया जानती है कि भारत कितना एक्सेल करता है, कितना एक्सपर्ट है Toolkit को जारी करने में। वही Toolkit जो आपदा को अवसर में बदलता है, जिसे भाजपा का IT cell और उसको चाहने वाले अनगिनत लोग, जिसमें मीडिया का अच्छा खासा खेमा है, वह भी जारी करता है या उसका हिस्सा करता है। लेकिन इस समय एक नया Toolkit आया है, इसका नाम है रेल किट, और यह जारी हुआ है जिस समय 300 के करीब भारतीय नागरिकों की जानें गईं उड़ीसा में जो भीषण ट्रेन दुर्घटना हुई उसमें, जिसमें तीन ट्रेनें भिड़ी, कोरामंडल एक्सप्रेस, हावड़ा एक्सप्रेस, मालगाड़ी। और आप देखिए जहां हजारों भारतीय नागरिक हताहत हुए, पूरा जीवन उनका तबाह हुआ और सीधे सवालों के घेरे में आए रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw और प्रधानमंत्री Narendra Modi, और उनसे सीधा सवाल पूछने की जरूरत हुई कि आखिर उन्होंने कवच को क्यों नहीं लगाया तमाम ट्रेनों में जितना हमारा ट्रेन का नेटवर्क है, क्योंकि सबने देखा था कि इस कवच यानी वह डिवाइस, वह पूरी तकनीक जिसमें दो ट्रेनों को आमने सामने लड़ने से, भिड़ने से रोका जा सकता है, ट्रेन रुक जाती है, आखिर उसे इंप्लीमेंट क्यों नहीं किया। और दूसरा अहम सवाल कि कैग रिपोर्ट पर रेल मंत्री, प्रधानमंत्री और उनकी पूरी सरकार क्यों आंख बंद करके बैठी रही, जबकि कैग रिपोर्ट चीख चीख कर पूछ रही थी कि पिछले चार सालों में 1100 से अधिक बार जो ट्रेन की पटरी से उतरी है उसकी वजह क्या है, तुरंत हस्तक्षेप करने की जरूरत है। और ऐसे में राहत देने के लिए यह रेल किट आया। आइए देखते हैं इस रेल किट की महिमा को। आइए मेरे साथ सफर कीजिए इस रेल किट की ट्रेन में। आप देखिए, तुरंत ही जिस दिन दुर्घटना होती है उसी समय से यह रेल किट जारी हो जाता है। इसमें सबसे पहले सहारा लिया जाता है Ashwini Vaishnaw को देश के सबसे अच्छे, सबसे संवेदनशील रेल मंत्री के तौर पर स्थापित करने के लिए। और जो किट है वो तकरीबन एक ढंग से काम करती है। एक तरफ राम माधव जी हाँ, राम माधव जी भी वही ट्वीट करते हैं और बताने की कोशिश करते हैं कि दरअसल रेल मंत्री से सवाल नहीं पूछना चाहिए, रेल मंत्री के साथ खड़े होने की जरूरत है। और आप देखिए उसी तर्ज पर तमाम पत्रकार, तमाम टीवी एंकर एक साथ ट्वीट करते हैं और बताने की कोशिश करते हैं कि देश को बहुत ही अच्छा रेल मंत्री मिला है, ऐसा रेल मंत्री जिसने यह पढ़ाई की है, वह पढ़ाई की है, और उसका स्तुति गान होता है। और तो और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह बताया जाता है, यह दिखाया जाता है बार-बार कि रेल मंत्री किस तरह से रो भी रहे हैं। इसी क्रम में यह वीडियो देखिए, जिस वीडियो को हर जगह बेशर्मी के साथ प्रचारित प्रसारित किया गया। यह बताता है कि दरअसल रेल मंत्री जिस तरह से दुर्घटना स्थल पर नारे लगवा रहे हैं, जिस तरह से भारत माता की जय के नारे लग रहे हैं, वह कितना अश्लील दृश्य है। मामला यही नहीं रुकता है। देखिए यह वीडियो जिसमें देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi पहुंचते हैं घटना स्थल पर, तमाम मीडिया भी पहुंचता है और आप देखिए जैसे ही वो प्रवेश कर रहे हैं, मोदी मोदी लोग चिल्लाते हैं क्योंकि भक्तगणों की टीम वहां मौजूद है। और बेहियाई यही नहीं रुकती, तमाम मीडिया के लोग जो वहां पहुंचे हैं, जो मोदी जी के बहुत खास हैं, वे बार-बार यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि मोदी जी कितने परेशान हैं, तीन-तीन बार फोन कर रहे हैं, कहाँ फोन कर रहे हैं, वो भूल जाते हैं कि इस समय रेल मंत्री भी वही हैं और तमाम जिम्मेदार अधिकारी भी वही हैं। लेकिन Toolkit और रेल किट की महिमा तो अपरंपार है। और देखिए, बहुत जरूरी है भारतीय जनता पार्टी, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और उससे जुड़े अनगिनत संगठनों के इकोसिस्टम को समझने का। यह इकोसिस्टम एक ढंग से काम नहीं करता है और यह रेल दुर्घटना इसकी जीती जागती मिसाल देती है। एक तरफ यह रेल किट है, यह Toolkit है जो ऑफिशियल हैंडल से आता है, लेकिन साथ ही साथ आप देखिए ठीक उसी समय पूरी की पूरी अफवाहों का दौर व्हाट्सएप यूनिवर्सिटीज और Twitter के जरिए नीचे तक पहुंचाने का काम शुरू हो गया। लगातार सोशल मीडिया पर इस तरह की बातें होने लगी कि कहीं यह आतंकवादियों का काम तो नहीं है। और इसके लिए देखिए इस फोटो का सहारा लिया गया। हैरानी और दुख की बात है कि जिस फोटो को, जिस इमारत को मस्जिद के रूप में स्थापित करने की साजिश रची गई, वह इस्कॉन मंदिर है। लेकिन मेरा यहां सवाल यह है कि अगर यह मस्जिद होता तो क्या देश यह मान लेता कि यह रेल दुर्घटना इस मस्जिद की वजह से हुई है? मामला यही नहीं रुकता, निशाने पर आते हैं स्टेशन मास्टर। जी हां, सोचिए किस तरह से, किस निम्न स्तर पर यह दुष्प्रचार या नफरत ठीक उस समय चल रही है जब मरने वाले लगातार और उनका परिवार लगातार यह मांग कर रहा है कि इसके असली कारणों की पड़ताल हो। उस समय चर्चा हो रही है इस स्ट्रक्चर को लेकर और स्टेशन मास्टर के नाम को लेकर। हम सबको राहत इस बात की है कि यह मस्जिद की जगह मंदिर निकला। हम सबको राहत इस बात की होती है कि यह स्टेशन मास्टर जिस समय दुर्घटना हुई वह मुसलमान नहीं, एक हिंदू निकला। लेकिन मेरा सवाल सीधा-सीधा यह है कि अगर मान लीजिए यह मस्जिद ही होती और मान लीजिए उस समय दुर्घटना के समय स्टेशन मास्टर का नाम किसी मुसलमान के नाम से मिलता जुलता होता, तो क्या यह सारी साजिश को मुसलमानों के खेमे में डालकर 300 भारतीय नागरिकों की जो जानें गईं उनको हम ऐसे ही मिटाने पर उतारू हो जाते? उड़ीसा के बालासोर में जो दुर्घटना हुई उसकी जो वजहें हैं, इन पर जब पड़ताल चल रही है, ठीक उसी समय एक खबर आती है। यह खबर भी उड़ीसा से ही आती है। बारगढ़ में एक और ट्रेन पटरी से उतर जाती है और हम सब, जी हाँ, हम सब, पूरा देश स्तब्ध हो जाता है कि तुरंत ही दुर्घटना हुई, वजह क्या? बस राहत इस बात की होती है कि इस बार यह मालगाड़ी है, एक निजी सीमेंट बनाने वाली कंपनी की मालगाड़ी है, लेकिन जिस तरह से पटरी से उतरती है उसका रिश्ता पूरे के पूरे रेलवे सिस्टम से है। जो बदहाल सिस्टम इस समय हो गया है उस ओर इशारा यह पत्र भी करता है। ध्यान से देखिए यह पत्र 8 फरवरी 2023 को संपर्क क्रांति एक्सप्रेस भी इसी तरह से, बिल्कुल इसी तरह से एक मालगाड़ी से भिड़ सकती थी। और इसे लेकर जो पत्र लिखा है South Western Railway principal chief operating manager ने, वह पढ़ना चाहिए। काश हमारे रेल मंत्री के पास इतना टाइम होता कि इस अहम लेटर को वो पढ़ पाते। इसमें उन्होंने खुलकर बताया है कि किस तरह से रेलवे का पूरा जो सिस्टम है वह बैठ रहा है, किस तरह से जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें जो खामियां आ रही हैं वह क्या हैं। और यह दुर्घटना इसलिए बची क्योंकि जो लोको पायलट था उसने तुरंत एक्शन लिया। सवाल बहुत साफ-साफ है कि यह पत्र जो हमारे सामने मौजूद है यह बता रहा है कि रेलवे की हालत कितनी जर्जर है, किस तरह से इस जर्जर रेलवे को प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक फोटो ऑप में तब्दील कर दिया है। इस बात का सीधा-सीधा रिश्ता इस बात से भी है कि मोदी जी ने जो 19 Vande Bharat express train, super speed वाली ट्रेन झंडी देकर चलाई हैं, उसको इन्हीं पटरियों पर चलना है। जी हाँ, इन्हीं पटरियों पर। ये वे पटरियाँ हैं जिनके ऊपर कोई इन्वेस्टमेंट, कोई खर्चा मोदी सरकार ने पिछले 2014 से लेकर अब तक नहीं किया है, जिस बारे में कैग रिपोर्ट चीख चीख कर कह रही है, बता रही है कि भारत की रेलवों की पटरी की हाल बहुत खराब है। सवाल बहुत सीधा सा है कि क्या ट्रेनों का जो निजीकरण है, ट्रेनों को लगातार हाई स्पीड पर ले जाने की बात है, उससे जिस तरह से भारत का पूरा रेलवे सिस्टम बैठ रहा है, इस बारे में मोदी सरकार और हमारे रेल मंत्री क्यों नहीं चिंतित हुए, क्यों नहीं जागरूक हुए? और एक बात और जो साफ-साफ दिखाई दे रही है कि इतनी भीषण दुर्घटना होने के बाद भी इस पर चर्चा बिल्कुल नहीं है। यानी एक तरह से माना जाए तो भारतीय ट्रेन में सफर करने वाले यात्रियों की जिंदगी की परवाह अभी भी भारत सरकार करती नजर नहीं आ रही। इसी दुर्घटना से जुड़ा हुआ एक अहम सवाल, अब भारत सरकार लगातार यह दावा कर रही है, प्रधानमंत्री से लेकर रेल मंत्री, कि जिम्मेदार व्यक्ति को जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। और इसे लेकर सबसे बड़ी आशंका ये हो रही है कि किसी को भी बलि का बकरा बनाने की तैयारी है, क्योंकि कहीं से भी दुर्घटना होने के बाद से लेकर अभी तक ना रेल मंत्री ना प्रधानमंत्री किसी ने भी यह जिम्मेदारी नहीं मांगी, भारतीय नागरिकों और रेल यात्रियों से माफी नहीं मांगी कि यह सिस्टम की चूक है, यह सिस्टम की विफलता है। और इसी क्रम में जिस तरह से सारे के सारे मामले को, सारी की सारी जांच को CBI के हाथों में सौंपने की कोशिश हो रही है, उससे भी यह सवाल और तीखा हो रहा है। आखिर क्या वजह है कि इस जांच की, इस पूरी जांच प्रक्रिया को CBI को सौंपा जाना है? क्या जिस तरह से CBI ऑपरेट करती है, जिन मामलों में ऑपरेट करती है, क्या उस तरह की साजिश की बात यहां दिखाई दे रही है? या सबसे पहले जो नियम रहा है कि रेलवे की जो इंक्वायरी होती है, जो सिस्टम की जांच पड़ताल होती है, उस पर निगाह जाती है, उसकी इंक्वायरी होती है और इस इंक्वायरी को समयबद्ध ढंग से देश के सामने रखने की जरूरत होती है, क्योंकि कैग रिपोर्ट यह बता रही है कि पिछले कई सालों में 400 से अधिक जो मामले हुए हैं जहां इंक्वायरी हुई, उनको बंद बक्सों में रख दिया गया है। यानी बड़े पैमाने पर रेल का जो सिस्टम बैठ रहा है और उसके ऊपर जो पूरी की पूरी पीआर एजेंसी चल रही है, लगातार ट्रेनों को, तेज ट्रेनों को प्रमोट किया जा रहा है, आम भारतीय नागरिकों के इस्तेमाल में आने वाली ट्रेनों की कोई बात नहीं हो रही है। यह सारे सवाल इस दुर्घटना से उठते हैं और उठने भी चाहिए। दोस्तों, हम सब ये सवाल इसलिए उठा रहे हैं क्योंकि हम सब चाहते हैं कि इस तरह की दुर्घटना, जो भीषण दुर्घटना हुई है, तीन तीन ट्रेनें टकराई हैं, इस तरह की दुर्घटना, इसका दर्दनाक मंजर हमें और आपको देखने को ना मिले। इसलिए बहुत जरूरी है हमें और आपको याद करना कि भारत के पास दुनिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। एक ट्रेन में तकरीबन डेढ़ हजार यात्री सफर करते हैं। एक ट्रेन की सुरक्षा यानी डेढ़ हजार से दो हजार यात्रियों की सुरक्षा का सवाल। और ऐसे में देखिए ये आंकड़े जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हैं, खुद सरकार के मुताबिक जो नॉन गैजेटेड पद हैं वह तीन दशमलव एक दो लाख खाली हैं। यह उसने खुद संसद में बताया 23 दिसंबर 2022 को, जिसमें सतहत्तर हजार पद सिग्नल और ट्रैफिक विभाग से जुड़े हुए हैं। जी हां, सिग्नल और ट्रैफिक विभाग जो सबसे अहम होता है रेल सुरक्षा के लिए। हम सब जानते हैं कि ये पद लंबे समय से खाली हैं और इनको भरने के बजाय मोदी सरकार लगातार ट्रेनों, प्लेटफॉर्मों और सबके निजीकरण पर उतारू है। ओडिशा की जो दुर्घटना हुई है, इससे जो सवाल उठे हैं, निश्चित तौर पर उनके जवाब रेल मंत्री और प्रधानमंत्री दोनों को ही देने चाहिए ताकि रेल में आमूल चूल सुधार हो। यह सुधार निजीकरण का सुधार नहीं, यह सुधार फास्ट ट्रेनों का सुधार नहीं, मौजूदा जो सिस्टम है, जो हमारी पटरियां हैं, उनको मजबूत करने से जुड़ा हुआ है, रिक्त पदों को भरने से जुड़ा हुआ है। दोस्तों, यह तो रहा rail kit, rail tool kit, लेकिन जो नॉर्मल Toolkit है वह भी चालू है और कम से कम महिला पहलवानों के मसले पर लंबे समय से चालू है और अभी भी इसे लेकर अलग-अलग प्रयोग हो रहे हैं। हम सब जानते हैं कि देश के गृह मंत्री ने आंदोलनरत महिला पहलवानों से मुलाकात की, रात में मुलाकात की और इसके बाद से जो Toolkit है वह लगातार बता रहा है कि कोई डील हो गई। लेकिन हम सबको उम्मीद है और कम से कम साक्षी मलिक का जो ट्वीट है वह बता रहा है कि वह काम पर वापस लौटी हैं, लेकिन आंदोलन से अभी उन्होंने अपने पैर नहीं खींचे हैं। इसे लेकर जो Toolkit है दरअसल वह चिंता का विषय है। शुक्रिया।